आजादी के अमरित काल में 2047 में जब देश आजादी के 100 साल मनाएगा उच समाएगा दुनिया में भारत का तिरंगा जंडा विक्सित भारत का तिरंगा जंडा होना चाहिए रत्ती भर भी हमें रुकना नहीं है पीशे नियाटना है और इसके लिए सुचीता पारदर्शीता और निस्पक्षता ये पहली आप मजबूती की जरूरत है हमें उस मजबूती को जितना ज्यादा खात पानी दे सकते हैं संस्ताओं के माद्दम देख सकते हैं नागरी के नाते दे सकते हैं परिवार के नाते दे सकते हैं ये हमारा सामुहिक दाईत्व होना चाहिए और इसलिए पिछले 75 साल का इतिहाद देखी है भारत के सामर्था में कोई कमी नहीं थी अरे जो देश कभी सोना की चिडिया कहा जाता था वो देश क्यों न फिर से उस सामर्था को लेकर के खड़ा हो सकता है मेरा अतूर्ट विश्वास है साथियो मेरे पियप परिवार जनो मेरा अखंड अतूर्ष एक निश्ट विश्वास है कि 2047 में जब देश आजादी के सो साल मनाएगा मेरा देश विक्सिद भारत बन के रहेगा और ये मैं मेरे देश के सामर्थ के अधार पर कह रहा हूँ मेरे उपलब्द समसादनों के अधार पर कह रहा हूँ ऐसे घर कर गई है हमारी समाज ववस्ता का ऐसा हिस्सा बन गई है कि कभी कभी तो हम आँख भी बंद कर देते हैं अब आँख बंद करने का सबय नहीं है अगर सपनों को सिद्ध करना है संकल्प को पार करना है तो हमें यह आँख में छोली बंद करके आँख में आँख मिलांग करके तीन बुराईयों से लड़ना बहुत समय की मांग है हमारे देश की सारी समचाओं की जड़ में प्रस्ताचार ने दिमक की तरह देश की सारी व्यवस्ताओं को देश के समर्थ समर्थ को पूरी तरह नोच लिया है प्रस्टाचार से मुक्ती प्रस्टाचार के खिलाब जंग हर जी काई में हर खेतर बैग और मैं देश वासियों मेरे प्रिये परिवार जनों ये मोधी के जीवन का कमिटमेंट है इमने अम्धियत प्रव्यक्तित्वर का एक commitment है कि मैं प्रस्चा चार के खिलाब लड़ाई लड़ता रहूँ गा दूसरा हमारे देश को नोच लिया है परिवारबाद ने इस परिवारबाद ने देश को जिस प्रकार्जे जकर के रखा है उसने देश के लोगों का हक चिना है और तीसरी बुराई तुष्टी करन की है ये तुष्टी करने भी देश के मुल्फु चिंतन को देश के सर्वसमासवैशर हमारे राष्टे चरित्र को दाग लगा दिये दैस नैस कर दिया है इन लोगों ने और इसलिए मेरे प्यारे देश्वासियों, इसलिए मेरे प्यारे परिवार जनों, हमें इन तीन बुराईयों के खिलाब पूरे सामर्थ के साथ लड़ना है, प्रस्ताचार, परिवारबाद, तुस्त्री करण, ये चुनोतियां हमारे ये ऐसी चीजे पनपी है, जो हमारे देश के लोगों का, जो आकांग्षाए, उसका दमन करती है, हमारे देश के कुछ लोगों के पाथ जो छोटा बोटा सामर्थ है, उसका शोशन करती है, ये ऐसी चीजे हैं, जो हमारे लोगों के आशा आकांग्षाओं को, सवाल या निसान में गार देती है, हमारे गलीब हो हमारे दलीत हो हमारे पिछड़े हो हमारे पसमांदा हो हमारे आदिवासी भाई बहन हो हमारी माताए बहने हो हमने सबने उनके हकों के लिए इन तीन बुराईयों से मुक्ति पानी है हमें प्रस्टाचार के खिलाब एक नफरत का बाहूल बना रहा है जैसे गंदकी हमें नफरत पादा करते हैं न मन में गंदकी पसंद नहीं है यह सारवजनिक जीवन की इससे बड़ी कोई गंदकी नहीं हो सकती और इसलिए हमारे स्वचता अभियान को एक नया मोड ये भी देना है कि हमें प्रस्टाचार से मुक्ति पानी है सरकार टेक्नोलोजी से प्रस्टाचार की मुक्ति के लिए बहुत प्रयास कर रही है आपको जानकर कहरा नहीं होगी इस देश में पिछले नौव साल में एक काम मैंने ऐसे कि आकरा सुने को दो लोग है कि मुदी ऐसा करता है जैसे दस करोड़ लोग करीब करीब जो गलत फाइदा उठाते थे वो मैंने रोब दिया तो आप पेसे कोई कहेगा आपने लोगों सन्याय कर दिया जी नहीं यह दस करोड़ करोड़ कौन लोग थे यह दस करोड़ वो लोग थे जिनका जन्म ही नहीं हुआ था और उनके नाम पर उनके वीड़ो हो जाते थे वो वृद्ध हो जाते थे वो दिव्यांग हो जाते थे फाइदे लिये जाते थे दस करोड़े से बेनामी जो चीजे चलती थी उसको रोकने का पवित्र काम प्रस्टाचारियों की संपत्ति जो हमने जब्त किये नहीं वो पहले की तुल्ला में 20 गुना जादा की है मेरे प्यारे परिवार जनों यह आपकी कमाई का पैसा लोग लेकर के भागे थे 20 गुना जादा संपत्ति को जब्त करनेगा और इसले लोगों की मेरे प्रस्टी नाराजी होना बहुत स्वाबाविक है लेकिन मुझे प्रस्टाचार के खिलाब की लड़ाई को आगे बढ़ाना है हमारे सरकारी व्यवस्था ने पहले केमेरा के सामने तो कुछ हो जाता था लेकिन बाद में चीज़े अटक जाती थी हमने पहले की तुलना में कई गुना जादा अदालत में चार शीट की है और अब जमानते भी नहीं मिलती है वैसी पक्की व्यवस्था को लेकर के हम आगे बढ़ रहे हैं क्योंकि हम इमानदारी से ब्रस्टाचार के खिलाब रड़ रहे हैं आज परिवारवात और तुष्टिकरन इसने देश का बहुत बड़ा दुरभागी किया है अब लोगतंत्र में यह कैसे हो सकता है कि पॉलिटिकल पार्टी और मैं विशेद बल दे रहा हूं पॉलिटिकल पार्टी आज मेरे देश के लोगतंत्र में एक ऐसी विकृति आई प्रिवारवादी पार्टी आज और उनका तो मंत्र क्या है कि पार्टी ऑफ पेमिली एड़ फैमिली इनका तो जीवन मंत्र यह है कि अनकी पॉलिटिकल पार्टी उनका राजनितिक दल परिवार का परिवार के द्वारा और परिवार के लिए परिवारवाद और भाई भतिजावाद प्रतिभाओं के दुश्मन होते हैं योग्यता को न कारते हैं सामर्ठ को स्फिकार नहीं करते हैं और इसलिए परिवारवार इस देश की लोकतन्त्र के मजबूति के लिए उसकी मुक्ति जरूरी है सर्वजन हिताए सर्वजन सुखाए हर किसी को हक मिले इसलिए और सामाजिक न्याय के लिए भी ये बहुत अरुआ उसी प्रकारते तुष्ट्री करण तुष्टी करण ने सामाजिक न्याय का सबसे बड़ा नुक्षान किया अगर सामाजिक न्याय को तबाग किसे ने किया है तो ये तुष्टी करण की सोच, तुष्टी करण की राजनिती तुष्टी करण का सरकारी योजनाओं का तरीका इसने सामाजिक नयाय को मोत के घाट उतार दिया है और इसलिए हमें तुष्टी करन प्रस्टाचार ये विकास का सबसे बड़ा दुश्मन है अगर देश विकास चाहता है देश 2047 विक्सित भारत का सपना का साकार करना चाहता है तो हमारे लिए आवशक है कि हम किसी भी हालत में देश में प्रस्टाचार को सहन नहीं करेंगे